आप सभी का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। आज की कक्षा में हम हिंदी साहित्य कक्षा ट्वेल्थ के परीक्षा पूर्व रिवीजन, आपके पाठ्यक्रम में जो पुस्तक निर्धारित की गई है सरयू, उसके पद्य भाग में से पाठ एक से पाँच तक के पाठों का रिवीजन करेंगे और इसमें से जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार लिखना है उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। इस परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्न और उनके उत्तर इस वीडियो में समझाने का प्रयास किया गया है। इसके अतिरिक्त भी किसी विद्यार्थी को हिंदी साहित्य में गद्य या पद्य भाग की व्याख्या, प्रश्नोत्तर और हिंदी साहित्य के इतिहास, काव्यांग परिचय में छंद, अलंकार, काव्य गुण, काव्य दोष, कोई भी प्रश्न या इकाई समझने में समस्या आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में पाठ या टॉपिक का नाम लिख सकते हैं। उस टॉपिक पर आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया जाएगा। आइए इसी उत्साह के साथ शुरू करते हैं प्रश्नोत्तर कक्षा। इस वीडियो को आप अवश्य देखें क्योंकि इस वीडियो में वे प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में, बोर्ड परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्नोत्तर कक्षा वंदे मातरम के साथ। हिंदी साहित्य कक्षा ट्वेल्थ में सरयू में से आपको बत्तीस अंकों के प्रश्न पूछे जाते हैं और इस प्रथम वीडियो में पाठ एक से पाँच के चौदह प्रश्न शामिल किए गए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं प्रथम प्रश्न से। पहला प्रश्न है आपके कि कबीर के अनुसार मूर्ख व्यक्ति का साथ क्यों नहीं करना चाहिए। कबीरदास ने हमें संदेश दिया है कि मूर्ख का साथ नहीं करना चाहिए क्योंकि मूर्ख स्वयं तो बर्बाद होता ही है, साथ रहने वाले व्यक्ति को भी पतन की ओर ले जाता है। जैसे लोहे की नाव से समुद्र पार नहीं किया जा सकता क्योंकि वह पानी में डूब जाती है, उसी प्रकार मूर्ख की संगति करने से व्यक्ति का पतन हो जाता है। पानी की एक बूंद केले पर, सांप के मुंह में और सीपी पर पड़ती है तो उनकी संगति का असर भी अलग-अलग होता है। सांप के मुंह में पड़ने वाली बूंद तो विष ही बनेगी, अर्थात संगति का असर अवश्य होता है। ये था इस प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न है आपके, ये ऐसा संसार है जैसा सेमल फूल, कबीर वाले पाठ में इसके माध्यम से कबीर ने हमें क्या संदेश दिया है।
कबीर हमें इसके माध्यम से क्या संदेश देना चाह रहे हैं? इस दोहे में कबीर ने हमें बताया है कि संसार परिवर्तनशील और नश्वर है, उसके माया मोह में फंसकर व्यर्थ में समय नष्ट नहीं करना चाहिए, अपने परमात्मा का ध्यान करना चाहिए। अर्थात जिस प्रकार सेमल का फूल अल्प समय के लिए खिलता है और हमें अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, उसी प्रकार यह संसार भी अपनी माया मोह एवं विषय वासनाओं के आकर्षण से व्यक्ति को आकर्षित कर लेता है। कुछ ही समय के सुख भोग के लिए हमें परमात्मा को नहीं भूलना चाहिए। तीसरा प्रश्न आपके है जिसमें लिखा है कि माखी गुड़ में गड़ी रही पंख रही लपटाए। इस दोहे में कबीर का क्या आशय है? कबीर द्वारा विरचित इस दोहे का आशय यह है कि व्यक्ति सांसारिक माया मोह एवं विषय वासनाओं में आसक्त होकर बुरी तरह फंस जाता है, वह चाह कर भी अपने परमात्मा का स्मरण नहीं कर पाता। जैसे एक मक्खी मीठे के लालच में गुड़ पर बैठ जाती है, उसके पंख उसके पंख और पैर इस तरह चिपक जाते हैं कि वह लाख कोशिश करने पर भी अपने आप को मुक्त नहीं कर पाती है। ठीक यही दशा माया मोह और विषय वासनाओं से आसक्त मनुष्य की होती है। यही इस दोहे में कवि ने हमें बताने का प्रयास किया है। चौथा प्रश्न, तुलसीदास ने श्री राम और रावण में किस प्रकार का अंतर बताया है? महाकवि तुलसीदास ने श्री राम और रावण में अंतर करते हुए कहा है कि श्री राम तो सूर्य के समान है और रावण जुगनू के समान है, जो सूर्य के सम्मुख अपना प्रकाश नहीं दिखा सकता। ठीक वैसे ही श्री राम के सम्मुख रावण का बल, पराक्रम, शौर्य, बुद्धि, समस्त शक्तियां निष्फल होगी। प्रश्न संख्या पांच, ये भी तुलसीदास वाले पाठ में से ही है। मंदोदरी ने रावण से क्या कहा? मंदोदरी ने रावण को क्या समझाया? या मंदोदरी अपने रावण से क्या करवाना चाहती थी? किसी भी प्रकार का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो मंदोदरी ने रावण को समझाया कि जिसे आप मनुष्य समझ रहे हैं वे तो स्वयं परमात्मा है, जो पृथ्वी पर बढ़ रहे अत्याचार, अधर्म और पाप से रक्षा करने के लिए इस पृथ्वी पर अवतरित होकर मनुष्य लीला कर रहे हैं। हे नाथ, आप विश्व रूप श्री राम से बैर भाव त्याग कर उनकी शरण में जाइए, आप क्षमा याचना करें, जिससे आपके निशाचर वंश का कल्याण संभव होगा। आप जगत जननी सीता को लौटा देना चाहिए आपको, और प्रभु श्री राम के चरणों में जाकर अपने पापों का पश्चाताप करना चाहिए।
छठा प्रश्न देखिए। छठा प्रश्न भी तुलसीदास से संबंधित ही है। निकट काल जही आवत साई तही ब्रह्म होई तुम्हारे ही नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार ये परीक्षाओं में पूछा जाता है। इस पंक्ति का आशय क्या है, इसका भावार्थ बताइए, या इसके माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं, किसी भी प्रकार का प्रश्न हो सकता है। इस पंक्ति का आशय यह है कि मंदोदरी अपने पति रावण को श्री राम से बैर भाव त्याग कर अपने पापों का पश्चाताप करने के लिए कहती है। उन्हें ये बताती है कि हे नाथ, जो प्राणी काल के वश में हो जाता है वह आपकी तरह ही भ्रमित होकर अनुचित उचित का ज्ञान खो देता है। अहंकारी व्यक्ति ईश्वर को सामान्य मनुष्य समझने लगता है, उनके बल, वैभव और विस्तार पर संदेह करने लगता है। धर्म विरुद्ध आचरण करने वाले व्यक्ति निश्चित ही विनाश को प्राप्त होते हैं। प्रश्न संख्या सात, जो कि रहीम वाले पार्ट में से है, अच्युत चरण तरंगिणी, और अंतिम दोहा है कि जो इंदव भाल। दोहे के माध्यम से रहीम का क्या आशय है? इस दोहे में कवि रहीम की गंगा के प्रति भक्ति भावना प्रकट होती है। रहीम कहते हैं कि माँ गंगे, मुझे हरि नहीं शिव बनाना। यदि आप मुझे मुक्ति प्रदान करो, यदि मेरे पुण्य इस प्रकार के हों कि मैं इस संसार के आवागमन से मुक्त हो जाऊं, तो मुझे शिव बनाना, ताकि मैं सदा आपको अपने सिर पर धारण कर अपनी भक्ति करता रहूं, अर्थात सदैव गंगा का सामीप्य प्राप्त करता रहूं। तो इसके माध्यम से गंगा के प्रति उनकी जो भक्ति है वो प्रकट हो रही है। आठवां प्रश्न देखिए। आठवां प्रश्न है वो भी इसी पाठ में से है। कवि रहीम ने दीपक और कपूत को समान क्यों बताया है? कवि रहीम ने दीपक और कपूत में समानता बताते हुए कहा है कि जब दीपक को प्रज्वलित किया जाता है तो वह चारों ओर प्रकाश फैलाता है, पर जो ही बड़ा होता है अर्थात बुझता है तो अंधेरा छा जाता है। ठीक उसी प्रकार कुपुत्र के जन्म होने पर घर परिवार में आनंद का वातावरण होता है। जब वही पुत्र बड़ा होकर अधर्म और दुराचरण करता है तो माता पिता को अप्रसन्नता एवं पुत्र जन्म पर हुई खुशियों पर ग्लानि होती है। माता पिता को बहुत दुख होता है। यहाँ पर बड़ा होना अर्थात एक तो बड़ा होना और एक बुझ जाना, दो अर्थ है इसमें। नौवां प्रश्न देखिए। नौवां प्रश्न रहीम से ही है। रहीमन सोई मीत है भीड़ परे ठहराए से कवि का क्या आशय है?
इसमें मित्र की विशेषताओं के बारे में पूछा गया है कि इससे क्या आशय है। कवि रहीम ने इस दोहे के माध्यम से सच्चे मित्र की विशेषता बताते हुए कहा है कि जिस प्रकार दही को बार बार मथने पर मक्खन उससे अलग हो जाता है, अर्थात उसके बचाव हेतु आगे आ जाता है, ठीक उसी प्रकार सच्चा मित्र विपत्ति के समय छुपता नहीं है, आगे आकर अपने मित्र की सहायता करता है, विपत्ति में उसका साथ नहीं छोड़ता है, सुख के दिनों में अदृश्य रहता है। अर्थात इसमें मित्र की विशेषताओं का वर्णन किया गया है। दसवां क्वेश्चन, दसवां प्रश्न देखिए, और ये घनानंद से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे घनानंद के जितने भी कवित है जो इसमें दिए गए हैं आपके पार्ट में, ये सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं, लेकिन आप रिवीजन के हिसाब से इसे थोड़ा देख लीजिए। मन लेहू पे देहू छटांक नहीं, आपके एक कविता है इसमें, अति शुद्धो सनेह को मार्ग है जहाँ नेकु सयानप बांक नहीं, उसमें से है ये। तो ये भी पूछा जा सकता है कि मन लेहू पे देहू छटांक नहीं का क्या आशय है, या अति सूदो स्नेह को मार्ग कवित के माध्यम से कवि ने क्या कहना चाहा है, ये दोनों में से कोई भी पूछा जा सकता है। रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि, उत्तर देते समय आप थोड़ा अच्छे शब्दों का प्रयोग करें, जैसे रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि घनानंद ने प्रेम की विशेषता बताते हुए कहा है कि प्रेम मार्ग अत्यंत सीधा सरल होता है, इसमें तनिक भी टेढ़ापन नहीं होता और इस राह में सच्चे शुद्ध हृदय वाले व्यक्ति ही चल सकते हैं, चालाक और कपटी व्यक्ति एक कदम भी नहीं चल सकता है। कवि अपनी प्रेयसी के व्यवहार पर शंका प्रकट करते हुए कहते हैं कि प्रेम एकनिष्ठ होता है, प्रेम जगत में एक से आगे कोई अंक नहीं होता है, जो एक से शुरू होकर एक पर ही समाप्त हो जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। आपने कौन सी शिक्षा ग्रहण की है जो मेरा मन तो आपने ले लिया, अपनी मनोरम छवि का एक अंश भी नहीं दिया। यानी अंत में कहा है ना उसने, तुम कौन सी पार्टी पढ़े हो लला, मन लेहू पे देऊ छटांक नहीं। ये था प्रश्न। इससे अगला प्रश्न संख्या ग्यारह, और प्रश्न संख्या ग्यारह में ये भी उसी में से है, घनानंद के पार्ट में से ही। काहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है, पंक्ति में कवि ने क्या संदेश देना चाहा है। प्रश्न उसी प्रकार, यानी जो इसका संबोधन है कवि का उत्तर लिखने का जो तरीका है इसी प्रकार लिखना है कि रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि घनानंद अपने एकनिष्ठ प्रेम के आधार पर अपनी प्रेयसी की निष्ठुरता पर कहते हैं कि आपने मेरे समर्पण और शुद्ध हार्दिक प्रेम को ठुकराया है। अर्थात पहले तो संयोग के माध्यम से प्रेम जागृत करना और अब मेरा हृदय जलाती हो, यह कौन सा न्याय है।
इस तरह कष्ट मत दो, क्योंकि आपने वह कहावत सुनी होगी कि जो दूसरों को सताते हैं, दुख देते हैं, वे स्वयं कभी भी चैन और शांति से नहीं रहते हैं। चैन अर्थात शांति से नहीं रहते हैं, अर्थात वे समस्त सुखों से वंचित हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, ये भी घनानंद का ही है। कवि घनानंद की रचनाएं किस छंद में लिखी गई? ये एक थोड़ा नया क्वेश्चन है कि कवि घनानंद की जो रचनाएं हैं वो किस छंद में लिखी गई है और उस छंद को स्पष्ट कीजिए। ये आपके काव्यांग में भी पूछा जा सकता है और आपके किताब में से भी पूछा जा सकता है। तो आप इसमें लिखेंगे कि रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि घनानंद ने मुख्यतः कवित में रचनाएं लिखी है। कवित छंद, कवित छंद क्या है? यह एक वर्णिक छंद है जिसमें वर्णों की गणना के आधार पर नाम निर्धारण किए जाते हैं। कवित छंद में 26 से अधिक वर्ण होते हैं और कवित छंद तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें घनाक्षरी, जिसको मनहरण कवित भी कहा जाता है, इसमें 31 वर्ण होते हैं, 16-15 पर यति होती है, अंतिम वर्ण गुरु होता है। दूसरा होता है रूप घनाक्षरी, जिसमें 32 वर्ण होते हैं। तीसरा होता है देव घनाक्षरी, जिसमें 33 वर्ण होते हैं। और इससे संबंधित काव्यांग परिचय से संबंधित इस लिंक में, इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आपको लिंक मिल जाएगा, जिसमें आप आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित जो काव्यांग है उनका परिचय आप अच्छी तरह से इसमें से पढ़ सकते हैं। तेरहवां प्रश्न है, गरल गुमान तेरे बांटे आयो है अंगारिन पे लोटबो, और ये भी उसी में से है, घनानंद में से ही। कवि घनानंद ने इस पद के माध्यम से प्रेम मार्ग के बारे में बताते हुए कहते हैं कि प्रेम के क्षेत्र में स्थितियां हमेशा विपरीत होती है, उसे कदम कदम पर व्याकुलता, वियोग और विरहजनित दशाओं से गुजरना पड़ता है, उसे कष्टों का सामना करना पड़ता है, उसे अंगारों पर लेटना अर्थात अपने जीवन में कष्ट ही कष्ट सहन करने पड़ते हैं, उसके जीवन में कठिनाइयां ही कठिनाइयां होती है। इसका उत्तर ये होगा। चौदहवां प्रश्न देखिए, बसंत ऋतु के आगमन पर कैसे परिवर्तन होते हैं? ये सेनापति के पार्ट में से है। चौदहवां और अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का कि बसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में क्या परिवर्तन होते हैं। कवि सेनापति ऋतुराज बसंत का वर्णन करते हुए बताते हैं कि ऋतुराज बसंत का आगमन होते ही मलयाचल की सुगंधित हवा संचरित होने लगती है, पुष्पों की सुगंध से हवा सरस हो जाती है, तालाबों का पानी स्नान योग्य हो जाता है, चारों ओर वन उपवन फूलों से सुसज्जित हो जाता है और भंवरे मधुर गुंजार करते हैं, वन उपवन सुवासित सदनों की भांति लगते हैं। यह मनोरम ऋतु योगियों की एकाग्रता को भंग करने वाली होती है, वहीं भोगियों के लिए अति सुखद होती है। छायादार पेड़ों पर छायादार पेड़ों पर छायादार पेड़ों पर सैकड़ों कोयलें एक साथ ऋतुराज बसंत का स्वागत करती हुई मधुर वाणी में कूकती है। इसी प्रकार आपको लिखना है, चारों ओर आनंदमय वातावरण प्रतीत होने लगता है। आनंदमय वातावरण से ही प्रतीत होने लगता है कि ऋतुराज बसंत आ गया है। ये था चौदहवां प्रश्न। और इस रिवीजन में, इस रिवीजन के दौरान यदि किसी पाठ, व्याख्या, काव्य, हिंदी साहित्य का इतिहास, मंदाकिनी, सरयू के किसी भी पाठ की व्याख्या या प्रश्न उत्तर यदि समझ में नहीं आ रहा है तो आप उस टॉपिक का नाम लिखकर कमेंट कर सकते हैं और उसी टॉपिक पर आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।